हेलो दोस्तों, आप सबका अपने YouTube channel JVS study point में स्वागत है। हमने अपने जो पिछला वीडियो अपलोड किया है उसमें हमने क्या सीखा था, तुल्य प्रतिरोध निकालना। क्या सीखा था हमने, तुल्य प्रतिरोध। I hope आपने मेरे सभी वीडियो को देखा होगा, जिसे हम लोग क्या कहते हैं इंग्लिश में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। ये जो है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड करना, यह क्या होगा हमारे जेईएन एग्जामिनेशन, मतलब जेई हो एई हो, इससे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेकिन इससे रिलेटेड हम क्या बात करेंगे आज के वीडियो में, हम देखेंगे क्या किरचाफ के नियम। किसका, किरचाफ, किरचाफ का नियम, किरचाफ का नियम। यदि आप तैयारी कर रहे होंगे तो आपको पता होगा कि किरचाफ का नियम कितना ज़रूरी है, क्योंकि किरचाफ का नियम से क्वेश्चन SSCJE में हर साल एक क्वेश्चन जरूर पूछता है। तो हम बात करते हैं कि किरचाफ का नियम क्या था। किरचाफ का जो नियम है, हम जानते हैं किरचाफ के कितने नियम हैं। किरचाफ के दो नियम हैं। एक क्या, किरचाफ का प्रथम नियम, प्रथम नियम है किरचाफ का, जिसे हम क्या कहते हैं के सी एल, के सी एल, या फिर इसी नियम का नाम है क्या, संधि का नियम, संधि का नियम। अब इसका क्या ना, और दूसरा नियम क्या है, द्वितीय नियम, किरचाफ का द्वितीय नियम, द्वितीय नियम, या फिर इसका नाम क्या है, केवीएल, केवीएल। अब जानते क्या हैं कि जो किरचाफ का प्रथम नियम है वह किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो आवेश संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। आवेश संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है कौन, हमारा किरचाफ का प्रथम नियम। कभी-कभी ऑप्शन भी पूछ लेता है कि किरचाफ का कौन सा नियम हमारा आवेश संरक्षण पर कार्य करता है, तो हमारा क्या आंसर होगा, प्रथम नियम। जो द्वितीय नियम है यह किस पर कार्य करता है, यह ऊर्जा संरक्षण के नियम पर कार्य करता है, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर यह क्या कार्य करता है, हमारा द्वितीय नियम। I hope आपको यह आया होगा समझ में, या फिर आपको पता होगा। तो इसे आप क्या कर दीजिए, आप नोट कर लीजिए, क्योंकि यह आपके लिए क्वेश्चन क्या है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज के वीडियो में हम क्या देखेंगे, किरचाफ का प्रथम नियम क्या होता है या फिर संधि का नियम क्या होता है। I hope आपने इसे क्या हुआ राइट डाउन कर लिया होगा। तो फिर चलिए फिर क्या हम आगे बढ़ते हैं। आपको यदि समझ में ना आए तो हमें कमेंट कर ज़रूर बताइएगा कि क्या होता है किरचाफ का नियम। तो अब बात करते हैं किरचाफ का प्रथम नियम क्या होता है या फिर धारा का नियम क्या होता है।
अब देखिए हम क्या बात हैं, किरचाफ का नियम। किरचाफ का प्रथम नियम क्या होता है? प्रथम नियम, प्रथम नियम या फिर संधि का नियम, संधि का नियम या फिर जिसका नाम क्या है, के सी एल। अब देखिएगा, इससे पढ़ने से पहले हमको पता होना चाहिए क्या कि संधि क्या होता है। संधि को इंग्लिश में क्या कहते हैं, जंक्शन। अब जंक्शन क्या होता है इसके बारे में हम क्या करते हैं, पढ़ते हैं। तो हमने क्या हुआ, जब इक्विवेलेंट जब बता रहे थे नोड काउंटिंग, तो उसमें हमने बताया था कि संधि या फिर नोड क्या होता है। तो अब देखिएगा कि हम क्या करते हैं। अब याद रखिएगा, जहाँ पर, जहाँ पर दो या दो से अधिक शाखाएं हमारा मिले, जैसे देखिएगा एक शाखा यह हो गया, एक शाखा यह, एक शाखा यह, जहाँ पर एक से अधिक शाखा मिलते हैं तो यह जो पॉइंट है इसी पॉइंट को हम लोग क्या कहते हैं, संधि कहते हैं। अब याद रखिएगा संधि किसे कहते हैं, तो यहाँ पर लिख देते हैं हम संधि क्या होता है, जहाँ पर, जहाँ पर दो से अधिक, अधिक शाखा या फिर ब्रांच मिलते हैं, शाखा मिलते हैं, मिलते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं, संधि कहते हैं। जैसे यहाँ पर देखिएगा एग्जाम्पल के थ्रू, देखिए यहाँ पर ये क्या होगा, अब देखिए यहाँ पर सब पॉइंट क्या करें मिल रहे हैं, तो कितने शाखा है, एक शाखा, दो, तीन और ये क्या होगा चार। मतलब क्या हुआ, यहाँ पर शाखा कितने मिले, चार। तो यह जो पॉइंट है इसी पॉइंट को हम लोग क्या कहते हैं, संधि कहते हैं। यदि आपको संधि समझ में आ जाएगा तो आप क्या करेंगे, किरचाफ के नियम को आसानी से कर ले जाएंगे। I hope आपको समझ में आया होगा कि हम लोग कैसे बात कर रहे हैं। चलिए आप क्या कीजिए, संधि को राइट डाउन कर लीजिए। आपको हम दो मिनट का टाइम देते हैं, आप नोट कर लीजिए कि संधि पहले क्या होता है। यदि आपको संधि समझ में आ गया तो आप क्या करेंगे, किरचाफ का जो प्रथम नियम है या फिर के सी एल का नियम है या फिर किरचाफ का धारा संबंधित नियम है, आप इससे रिलेटेड क्वेश्चन को कर ले जाएंगे। I hope आप सबका हो गया होगा। तो हम इसे क्या कहते हैं, रफ कर देते हैं। चलिए अब हम देखते हैं क्या नियम क्या होता है। किरचाफ ने क्या बताया, यदि कोई संधि है और मान लीजिए क्या यह संधि है, ये हमारा संधि है, हम्म। अब यह संधि है, इसमें जो धारा लिखा है क्या I one, इसमें संधि में क्या लिखा है धारा आई टू, अब इधर क्या जा रहा है I three और क्या यह आई फोर है। ये क्या है संधि है। तो अब किरचाफ ने बताया, क्या बताया किरचाफ ने, किरचाफ ने यही बताया कि संधि पर, संधि पर क्या होगा, संधि पर आने वाली धारा, आने वाली धारा क्या होगा, आने वाली धारा बराबर होगा संधि से बाहर जाने वाली धारा के। जैसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, incoming current, current is equal to क्या होगा, आउटगोइंग करंट, आउटगोइंग करंट। कहाँ पर करंट, इनकमिंग करंट कहाँ पर बात कर रहा है, संधि पर, इज इक्वल टू क्या होगा, संधि से बाहर जाने वाली धारा। जैसे I three देखिए यहाँ पर क्या होगा, I one देखिए संधि पर जा रहा है, आई टू संधि पर जा रहा है, I three और आई फोर क्या कर रहा है, संधि से बाहर जा रहा है। तो हम इसे क्या लिखेंगे, I one plus I two is equal to क्या हो जाएगा, I three plus I four. यही किरचाफ ने अपने नियम में बताया। यहाँ आपके आई फोर है। I hope आपको समझ में आया होगा कि किरचाफ ने क्या बताया। वह किरचाफ ने बताया अपने संधि के नियम में कि incoming current is equal to क्या हो जाएगा, आउटगोइंग करंट हो जाएगा। इसे ही कहते हैं क्या, किरचाफ के धारा का नियम। I hope आपको यह समझ में आएगा। अभी इस पर क्या करेंगे, इससे बेस्ट क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है इसमें हमारे SSCJE में बार बार न्यूमेरिकल पूछा जाता है। तो हम क्या करेंगे, SSCJE का भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। पहले आप क्या करेंगे, इसका बेसिक समझ लीजिए। यदि आपको बेसिक आ गया तो आप क्या करेंगे, क्वेश्चन को आसानी से कर ले जाएंगे। आप इसे राइट डाउन कर लीजिए। तो इसके बाद हम क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। आपका हो गया होगा, रब कर दे। चलिए दो मिनट का टाइम है। चलिए अब देखते हैं कि और किरचाफ ने क्या बताया। अब देखते हैं क्या, इसको हम रफ कर देते हैं, इसके बाद आपको बता रहे हैं।
चलिए क्वेश्चन समझते हैं क्या होता है। अब क्या हुआ, किरचाफ ने क्या हुआ, फिर से नियम देखिए, किरचाफ ने बताया क्या, incoming current, incoming current is equal to outgoing current, हो गया। अब देखते हैं क्या एक क्वेश्चन के थ्रू हम समझते हैं क्या इनकमिंग करंट आउटगोइंग करंट क्या है। और मान लीजिए क्या ये कोई हमको न्यूमेरिकल दे दिया है। पहले क्वेश्चन हम क्या सीख रहे हैं, छोटा सा सीख रहे हैं। ये देखिए क्या हमारा क्वेश्चन है। ये देखिए यहाँ पर दिया क्या I one is equal to एक एम्पियर और I two is equal to दे दिया क्या three ampere, I four is equal to दे दिया कितना फाइव एम्पियर। और यहाँ पर दिया क्या, अब हमसे पूछा क्या है कि हमसे पूछा है आई फाइव की वैल्यू आप बताइए कि आई फाइव की वैल्यू क्या होगी। तो इस रूल से चलते हैं क्या है, incoming current is equal to outgoing current. तो आप पहले इस पर देखकर बताइए कि कौन सा करंट संधि की तरफ जा रहा है। तो हमने देखा क्या I one, I to और आई फाइव जो करंट क्या है अंदर की तरफ जा रहा है। यहाँ पर हम हाँ सही है, तो हम क्या करें यहाँ पर थ्री बोल देते हैं I three, यहाँ पर क्या हो जाएगा आई फोर। अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं आई फाइव, आई फाइव की वैल्यू क्या दे दिया है हमको दो एम्पियर दे दिया है। हम्म। तो अब पूछ रहा है कि अब देखकर हमको बताइए कि कौन सा इनकमिंग करंट है कौन सा आउटगोइंग करंट है। तो हमें देखिए क्या I one अंदर की तरफ जा रहा है संधि की तरफ, आई टू भी जा रहा है तो प्लस I to, फिर कौन जा रहा है आई फाइव जा रहा है तो हमने आई फाइव कर दिया। और कौन जा रहा है तो आई फोर भी अंदर की तरफ जा रहा है। अब कौन सा करंट बाहर की तरफ जा रहा है तो I three current क्या जा रहा है बाहर की तरफ जा रहा है। तो इक्वल टू क्या होगा outgoing current equal to it going in क्या हो गया इनकमिंग करंट, या फिर incoming current equal to outgoing current. तो I one की वैल्यू क्या है एक प्लस आई टू की वैल्यू क्या है थ्री। अब देखिए आई फाइव की वैल्यू क्या है टू, आई फोर की वैल्यू क्या है नहीं दिया है तो आई फोर को आई फोर ही रहने देते हैं। अब देखिए I three की वैल्यू क्या है पाँच एम्पियर, तो हमने लिख दिया फाइव। तो अब देखिएगा अब इसको हम क्या करते हैं, यदि इसको ऐड किया जाए तो क्या होगा six plus I four is equal to five, तो I four is equal to क्या हो जाएगा फाइव माइनस सिक्स, या फिर I four is equal to क्या हो जाएगा माइनस वन एम्पियर। यह क्या होगा हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। I hope आपको यह क्वेश्चन समझ में आ रहा है, आ रहा है देखिए अब देख लीजिए आपको आ रहा है कि नहीं। चलिए अब क्वेश्चन को आप नोट कर लीजिए। अब और क्वेश्चन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। यदि आपको समझ में ना आए तो कमेंट कर हमें ज़रूर बताइएगा। चलिए आप क्वेश्चन नंबर नोट कर लीजिए कि हम लोग कैसे किए हैं।
चलिए तब तक हम इधर एक क्वेश्चन और राइट डाउन कर लेते हैं, उसके बाद आप नोट कीजिएगा। चलिए यहाँ क्वेश्चन क्या है, एक क्वेश्चन और हम लिख लेते हैं। चलिए यह क्वेश्चन क्या है? आपका, यह क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं, इधर दिया है I one equal to two ampere, इधर दिया I two is equal to one ampere, इधर निकला है क्या I three, और फिर इसके बाद क्या हो गया, अब इधर गया है क्या आई फोर, दिया क्या एक एम्पियर, और इधर क्या हुआ है आई फाइव है। तो बोला find the value of I. तो यहाँ पे देखा जाए क्वेश्चन में तो हमारा कितने संधि है, दो संधि है, एक संधि यहाँ पे है और एक संधि यहाँ पर है। तो पहले क्या करें, इस संधि पर जो हम लगा रहे थे क्या किरचाफ का नियम, तो यहाँ पे देखिए इस संधि पर जो धारा I one हो आई टू है वो कहाँ जा रहा है, संधि की तरफ जा रहा है, और I three क्या करें बाहर निकल रहा है। तो हम क्या करेंगे I one plus I two is equal to I three, तो क्या हो जाएगा इसकी वैल्यू क्या है two plus one is equal to I three, तो I three बराबर क्या हो जाएगा थ्री एम्पियर, ये क्या हो जाएगा I three की वैल्यू। लेकिन हमसे पूछा क्या आई फाइव की वैल्यू, तो मतलब I three की वैल्यू हमने कितना निकाला थ्री एम्पियर। अब क्या निकालते हैं, इस नोट पे दिखा जाए तो अब देखिए इस नोट पे क्या I three क्या जा रहा है, नोट के अंदर जा रहा है, और कौन जा रहा है आई फाइव जा रहा है, तो हम कहें आई फाइव संधि से बाहर कौन निकल रहा है, तो आप देखेंगे आई फोर निकल रहा है, तो इक्वल क्या लिखेंगे आई फोर। तो I three की वैल्यू क्या दिया थ्री, आई फाइव की वैल्यू क्या दिया I five equal to one हो जाएगा। तो आई फाइव बराबर क्या हो जाएगा, देखिए क्या वन माइनस थ्री या फिर आई फाइव इक्वल टू हो जाएगा क्या माइनस टू एम्पियर। यह हो जाएगा क्या हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। I hope आपको यह क्वेश्चन समझ में आया होगा। आप क्वेश्चन को अब नोट कर लीजिए अच्छे से। यदि आपको ना समझ में आए तो हमें कमेंट कर ज़रूर बताइएगा, तो हम क्या करेंगे अगले वीडियो में और अच्छे से क्वेश्चन को आपको बताने का प्रयास करेंगे। अब चलिए अगला जब क्वेश्चन हम लाएंगे वीडियो में तो वो क्या रहेगा, हमारे SSCJE का ही सब क्वेश्चन रहेगा।
आप राइट डाउन कर लीजिए। आज के वीडियो में हम बस दो ही क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। अगले वीडियो में आप सबके लिए हम और क्वेश्चन लाएंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही। आप इसे राइट डाउन कर लीजिए। आज के वीडियो में हम बस केवल दो ही क्वेश्चन देखेंगे। अगले वीडियो में हम और आपके लिए क्वेश्चन लेकर आएंगे। इसमें आपको कम से कम हम 20 से 25 क्वेश्चन को सॉल्व कराएंगे कि जिससे कि आपको आसानी से कर ले जाए। तो चलिए फिर आज के वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।